दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे आने वाले अगली वीडियो आप मिसने कर चगे तो चलिए वीडियो समय से ही खेलों को मनोरंजन का एक साधन माना जाता है लेकिन बदलते समय के साथ साथ मनोरंजन भी बिजनेस में तबदिल हो रहा है और इसी वज़े से हमें कई खेल ऐसे देखने को मिलते हैं जो बेहदी अनोके होते हैं और जोकिम बरे होते हैं तो दोस्तो आज मैं आपक सबसे हिंसक खेल कहा जाए तो अतिश योक्ति नहीं होगी इस खेल में जानवर सांड पर भी हिंसा कि जाती है उसे शराब तक पिलाई जाती है मुक्की तोर पर स्पेन में और उसके आसपास के देशों में खेला जाने वाला यह खेल अब तक कईयों की जान ले चुका है इस में हर सांडो की मरने की संक्या 25,000 तक पहुच जाती है। इसके अलावा इस खेल में हिस्सा लेने वाले मैटोड और बुल फाइटर भी जान गवा देते हैं। इस खेल के बारे में वैसे तो बहुत कम लोगी जानते होंगी। मगर रबगी सौसर और ग्रीको रोमन पहलवानी के रूप में मिश्रित तरीके से खेला जाने वाला यह खेल जान तक ले सकता है। गैंद एक दुसरे से चिनने के लिए खिलाडी एक दुसरे को मुक्का वा लात मारते हैं। कई बार यह मारपिट इतनी बूरी तरह से हावी हो जाती है कि लोगों की जान तक चली जाती है। इस खेल में कुल 27 खिलाडी होते हैं जो कुछ भी करने के लिए फ्री होते हैं। अब मुझे नहीं लगता कि जिन्दगी न मिलेगी दुबारा देखने के बाद इस खेल के बारे में कुछ विशेश बताने की जरूरत है। यहाँ खेल खुद में ही बहुत डरावना है। इस खेल में कई लोग सांडों के पैरों तले रौन दिये जाते हैं। तो वहीं ऐसे कई हैं जो हजारों के संक्या में भाग ले रहे लोगों के पैरों तले रौन दिये जाते हैं। इसका मिक्सर्ड होना ही इसकी खासियत है और खतरनाग भी है। अमेरिका, ब्राजिल और जापान जैशे देशों में पोपिलर यह खेल अब तक कईयों की जान ले चुका है। इस खेल में छोट लगने की बारिज संभावने होती है। खिलाडी इतनी तेज गती से आगे पीछे बढ़ते हैं कि दूर गटना गटती ही गटती है। साथ ही इन मुकाबलों में खिलाडियों का आपस में लट जाना तो दूसरी ही कहानी लिखता है।